आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ASTRONOMICAL TELESCOPE। तो जैसा कि हम इंट्रोडक्शन में देख चुके हैं कि ASTRONOMICAL TELESCOPE होता क्या है, जो बहुत दूर दूर ऑब्जेक्ट होते हैं उनको अगर हमें देखना है, जो थाउजेंड्स ऑफ माइल्स दूर होते हैं उनको अगर हमें देखना है तो हम क्या करते हैं, ASTRONOMICAL TELESCOPE को यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर हमें प्लानट्स को देखना है या फिर सैटेलाइट्स को देखना है या फिर हमें स्टार्स को देखना है, उनके बारे में स्टडी करना है, तो उनकी मोशन को ऑब्जर्व करना है, तो ASTRONOMICAL TELESCOPE को यूज़ करते हैं। तो इसका सेटअप मैंने यहाँ पे दिखाया हुआ है ASTRONOMICAL TELESCOPE का, कि इसमें दो लेंस होते हैं, एक बड़ा लेंस होता है और एक छोटा लेंस होता है। ठीक है, ये एल वन लेंस हो गया ये वाला, और ये छोटा लेंस हो गया। ठीक है, जो लेंस ऑब्जेक्ट के पास होता है, मतलब ऑब्जेक्ट को दिखाने वाला लेंस होता है, उसको ऑब्जेक्टिव बोलते हैं, इसको आई पीस बोलते हैं। ठीक है, इसको कौन सा लेंस बोलते हैं, ऑब्जेक्टिव, और इसको हम बोलते हैं इस वाले लेंस को आई पीस। ओके, अब देखो इसमें थ्योरी इतनी ज़्यादा है नहीं, जैसा कि आपको रे डायग्राम से समझ में आ रहा है, दो लेंस है कुछ दूरी पे रखे हुए हैं एक ट्यूब के अलोंग, तो ये सब चीज़ें इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट जो है वो ये है कि एक्चुअल में जो बहुत ज़्यादा दूरी पे कोई ऑब्जेक्ट होता है तो उससे जो रेज आती है उसको मैं मान सकता हूँ कि वो एंगुलरली आ रही है, मतलब कि जो फॉल कर रही है अपने लेंस के ऊपर वो किसी एंगल पे फॉल कर रही है, क्योंकि ऑब्जेक्ट बहुत ज़्यादा दूर है, thousands of miles, millions of miles दूर है। ठीक है, तो वहाँ से जो ऑब्जेक्ट से रेज आएंगी वो कैसे आएंगी, देखो हमें पता है अगर मैं यहाँ पे कोई लेंस लगा दूँ, ठीक है, इससे बहुत ज़्यादा दूरी पे कोई ऑब्जेक्ट रख दूँ, ठीक है, तो ऑब्जेक्ट से जो पैरेलल रेज निकलेंगी, ये बात तो फैक्ट है कि पैरेलल आएंगी, ठीक है, वो कैसे गिरेंगी, इस पे किसी एंगल पे गिरेंगी। ठीक है, अगर मैं हॉरिजॉन्टल इसकी प्रिंसिपल एक्सिस के साथ देखूं तो थीटा एंगल पे आ रही है मान लेता हूँ। ठीक है, तो इसी तरह हमें फैक्ट सी बात है, ये तो समझ में भी आती है कि कोई बहुत दूर जब ऑब्जेक्ट रखा होगा तो लेंस पे जो रेज गिरेंगी वो किसी एंगल पे गिरेंगी, और मैंने अज्यूम कर लिया कि भाई वो एंगल है अल्फा, अल्फा एंगल पे क्या कर रही है, रेज गिर रही है। ये सी वन जो है पहले लेंस का सेंटर है, ऑप्टिकल सेंटर, और सी टू जो है यहाँ पे this is optical centre of lens two. अब ये रेज आई तो ऑब्वियसली पैरेलल जब भी कोई रेज आती है किसी लेंस पे तो कहाँ पे जाके मिलेंगी वो सारी, फोकल लेंथ पे, फोकस पे जाके मिलेंगी। अब ये फोकल लेंथ एफ ओ जो है वो किसकी फोकल लेंथ है, ऑब्जेक्टिव लेंस की। तो यहाँ से लेंस से एफ ओ दूरी पे, फोकल लेंथ की दूरी पे एफ पॉइंट है, जहाँ पे ये क्या हो गई, सारी की सारी रेज जाके मिल गई। तो पहली इमेज बन गई अपने पास में इस तरह से आई।
ठीक है। अब ये जो इमेज है ये बहुत छोटी है, हमें इसको एक्चुअल में क्या करना है, मैग्नीफाई करना है। बहुत दूर रखे हुए ऑब्जेक्ट की बहुत छोटी इमेज बन गई। अब हमें इस इमेज को थोड़ा बड़ा करके देखना है, तो हमने क्या किया, एक छोटा लेंस लगाया हुआ है आँख के पास में। वो लेंस क्या करेगा, वो लेंस इससे अब ये जो इमेज बनी है ये लेंस के लिए, लेंस टू के लिए, जो छोटा वाला लेंस है इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी, और इससे जो रेज निकलेंगी वो इस तरह यहाँ से सीधी निकल गई और ये फोकस से निकल गई, यहाँ पे ये फोकस है, पैरेलल आई थी, फोकस से निकल गई। और इनको मैं अगर आगे एक्सटेंड कर लेता हूँ तो यहाँ पे जाके एक बड़ी इमेज बन गई, देखो ये बड़ी इमेज बन गई, ठीक है, I dash पे। तो एक्चुअल में बहुत ज़्यादा दूरी पे कहीं यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट रखा हुआ था उससे रेज आई पैरेलल, एंगल अल्फा पे आई, उन रेज की वजह से एक इमेज बनी आई पे, जो इमेज कहाँ पे होगी, फोकल लेंथ पे, एफ नॉट पे, focal length of objective lens के पे बनेगी। और फिर वहाँ से जो वहाँ से जो रेज निकली इस इमेज से, क्योंकि ये इमेज अब दूसरे लेंस के लिए ऑब्जेक्ट हो गई है, यहाँ से जो इमेज निकली, लेट से उन्होंने बीटा एंगल बनाया अपने लेंस के साथ में, तो बीटा एंगल पे वो आई, बीटा एंगल पे आई तो फाइनली जो इमेज बनी, ये इमेज का एंगल मान रहा हूँ मैं, फाइनली फाइनल इमेज जो बनी है उसका एंगल क्या है, बीटा है, ठीक है। लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से, या मैं बोलूँ कि प्रिंसिपल एक्सिस से जो फाइनल इमेज है उसका एंगल क्या है, बीटा है, ठीक है। ये बीटा एंगल आई पे बन रहा है, ये आई पीस है ना, यहाँ पे जो फाइनल इमेज बना रही है वो कितना एंगल बना रही है, बीटा एंगल बना रही है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास इमेज बन गई, दिख रही है कि पहली इमेज छोटी थी, इतनी थी, और दूसरी इमेज जो है बहुत बड़ी है। तो एंगुलर मैग्निफिकेशन अगर मुझे फाइंड करना है, देखो ये बात तो समझ में आ गई कि दो लेंस होते हैं, बहुत ज़्यादा दूर अगर ऑब्जेक्ट होता है तो पैरेलल क्या आती है, रेज आती हैं, और वो पहले ऑब्जेक्टिव लेंस के फोकस में मिलती हैं, और वो जो इमेज बनती है वो छोटी होती है, उसको बड़ा करने के लिए हमने एक लेंस लगाया होता है, उस लेंस से वो इमेजेस, इमेज से I one जो इमेज पहली बनी हुई है पहले लेंस से, ऑब्जेक्टिव लेंस से जो इमेज बनती है वो दूसरे लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करती है, जिस लेंस को हम आई पीस भी बोलते हैं, वो आँख के पास वाला लेंस होता है और कंपेरेटिवली छोटा होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप बुक से भी रीड कर सकते हैं और नोट भी कर सकते हैं। यहाँ से जो रेज निकलती हैं अब वो फाइनली जाके यहाँ पे मिलती हैं और एक बड़ी इमेज हमें मिल जाती है। अब ये तो हुआ इसका स्ट्रक्चर। अब मैं बात करूँ अगर कि मैग्निफिकेशन क्या आएगा, तो एंगुलर मैग्निफिकेशन जो होगा, एंगुलर मैग्निफिकेशन, उसको मैं क्या लिख सकता हूँ, एंगुलर मैग्निफिकेशन को हम एम से दिखाते हैं, लेट से एम, और वो होगा बीटा अपॉन अल्फा। इमेज ने जो एंगल सबटेंड किया आंख पे, डिवाइडेड बाय ऑब्जेक्ट ने जो एंगल सबटेंड किया, ठीक है, ऑब्जेक्ट ने जो एंगल सबटेंड किया और इमेज ने जो एंगल सबटेंड किया, तो ये आ गया। अब इसको मैं क्या करूँ, अगर एंगल ये छोटे हैं तो बीटा को टेन बीटा लिखा जा सकता है, डिवाइडेड बाय अल्फा को टेन अल्फा लिखा जा सकता है, ठीक है। अब टेन बीटा क्या होगा, देखो ये बीटा है तो टेन बीटा हो जाएगा ये हाइट अपॉन बेस, यानी कि I F divided by C F C two F तो लिख देता हूँ I F divided by F C two ठीक है? और इसको डिवाइड करना है अब मुझे टेन अल्फ़ा से। इसी को, इस टर्म को भी डिवाइड किससे करना है? टेन अल्फ़ा से। तो टेन अल्फ़ा, ये एम का फॉर्मूला चल रहा है। टेन अल्फ़ा क्या होगा? देखो अल्फ़ा की वैल्यू अगर मैं फाइंड करूँ तो ये अल्फ़ा हो गया। अल्फ़ा होगा क्या? अल्फ़ा होगा यहाँ पे I F divided by C one F तो आएगा I F upon I sorry F C one तो यहाँ I F से I F cancel out हो जाएगा और मैग्निफिकेशन कितना आ जाएगा? F C one upon F C two अब देखो एफ़ सी वन और एफ़ सी टू की वैल्यू मुझे फाइंड करनी है, है क्या ये? तो डायग्राम में अगर मैं जाता हूँ तो मुझे पता चलता है कि एफ़ सी वन ये एफ़ है और ये सी वन है। एक्चुअल में देखो ये जो लेंस है दूसरा वाला लेंस ये एडजस्टेबल होता है। इसको आप इधर भी मूव कर सकते हो और इधर भी मूव कर सकते हो ठीक है? तो एक्चुअल में यहाँ पे जैसा कि मैंने लिखा भी हुआ है कि पहली जो इमेज बनती है वो कहाँ बनती है? वो बनती है पहले लेंस के फोकस पे। अब हम दूसरे लेंस को ऐसे एडजस्ट कर लेते हैं कि ये जो इमेज बनी है ये दूसरे लेंस के भी फोकस पे आ जाए। यानी कि अगर इस पहली इमेज की दूरी यहाँ से और यहाँ तक एफ़ नॉट है तो दूसरे लेंस से दूरी एफ़ ई होगी, focal length of eyepiece. यानी कि ये जो इमेज है ये दोनों के दोनों लेंसेज के फोकस पे आ गई है। पहला लेंस का फोकल लेंथ ज़्यादा बड़ा है क्योंकि लेंस का अपर्चर बड़ा है तो इसलिए यहाँ से दूरी ज़्यादा होगी। दूसरा लेंस का साइज़ छोटा है, अपर्चर छोटा है तो फोकल लेंथ कम होगी, इसलिए यहाँ से इसकी फोकल दूरी कम दिखाई गई है। ठीक है, तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैं जरूर डिस्कस करूँगा। यहाँ पे मुझे ढूंढना है एफ सी वन और एफ सी टू। अब अगर मैं बात करूँ एफ सी टू की, तो देखो एफ और ये C two, F C two क्या होगी, ये दूरी, ये दूरी तो मैंने लिखा हुआ है F E focal length of eyepiece, जो आई पीस लेंस है उसकी फोकल लेंथ के बराबर है, और सी वन एफ जो है या एफ सी वन बोलूँ वो focal length of objective lens के बराबर है। तो लिख देते हैं यहाँ से एफ सी वन की वैल्यू क्या है, M is equals to focal length of length of objective lens, ठीक है, डिवाइड कर देते हैं। एफ सी टू क्या है, focal length of eyepiece. तो एक्चुअल में हुआ क्या कि जो इमेज बनी उसका मैग्निफिकेशन कंप्लीटली डिपेंड किया किसके ऊपर, जो लेंस हमने लगाए हैं उनकी फोकल लेंथ पे। उनका फोकल लेंथ का रेशियो निकाल लो आप, वही मैग्निफिकेशन होगा ऑब्जेक्टिव का डिवाइडेड बाय आई पीस का। तो की पॉइंट्स जो हैं उनको एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एज की पॉइंट्स, ताकि ये चीज़ें आपके दिमाग में रहें और याद रहें लॉन्ग टाइम्स के लिए।
तो की पॉइंट्स क्या होंगे इस पूरे के पूरे एक्सपेरिमेंट के? देखो टू लेंसेज आर यूज, दो लेंस यूज करते हैं हम। हमने स्ट्रक्चर देख लिया, कंस्ट्रक्शन देख लिया पूरे के पूरे लेंस का, पूरे के पूरे इंस्ट्रूमेंट का। अब देखो objective lens has larger focal length and eyepiece has smaller focal length. जो ऑब्जेक्टिव लेंस था जिसपे पहले यहाँ पे रेज आ रही थी उसकी फोकल लेंथ बड़ी थी और दूसरे वाले की छोटी थी, ठीक है, दूसरा वाला छोटा दिखाया हुआ है। ओके, अब तीसरी बात क्या है कि image I is formed from objective at focal length of objective. This image is smaller, inverted and act as an object for eyepiece. जो इमेज बनती है पहले लेंस से, वो इमेज ऑब्जेक्ट की तरह काम करती है दूसरे लेंस के लिए, ठीक है, और वो इमेज स्मॉलर होती है और इन्वर्टेड होती है। अब now eyepiece is adjusted so that eye is on the focal length of eyepiece as well, यानी कि जो ये इमेज बनी है यहाँ पे आई, ये इस ऑब्जेक्ट की ऑब्जेक्टिव लेंस के तो फोकल लेंथ पे है, लेकिन ये जो इमेज है आई, ये अब इस आई पीस के फोकल लेंथ पे भी होनी चाहिए, इसलिए हम क्या करते हैं आई पीस को इस तरह से एडजस्ट कर लेते हैं, ठीक है। डायग्राम को हम एक बार थोड़ा क्लीन कर लेते हैं। ओके, अब क्या करते हैं, अब हमें नेक्स्ट स्टेप पढ़ना है कि draw the ray diagram and image I dash is formed. I dash जो है वो लार्जर एंड इन्वर्टेड है। अब आई डैश फॉर्म हो जाएगी जैसे ही हमने इस इमेज को, ये इमेज बन रही थी इस ऑब्जेक्टिव के फोकल लेंथ पे, लेकिन हमने इस आई पीस को ऐसे सेट कर लिया कि आई पीस के भी फोकल लेंथ पे ये इमेज बन रही है, तो ये ऑब्जेक्ट किसके, ये जो इमेज अब ऑब्जेक्ट की तरह एक्ट करेगी इस लेंस के लिए, और इस लेंस के कहाँ पे आ गई है फोकल लेंथ पे। तो फोकल लेंथ पे आने के कारण जो रेज निकली इससे वो इनफाइनाइट पे चली जाएंगी, और इनको आगे एक्सटेंड करते हैं तो I dash पे एक और इमेज मिल जाएगी जो कि कंपेरेटिवली लार्जर और इन्वर्टेड है। और इस तरह से जो मैग्निफिकेशन आया वो हम देख चुके हैं कि focal length of objective divided by focal length of eyepiece.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।